Hello guys, welcome on my YouTube channel. आज के इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं recruitment notice for the post of trained graduate teacher TGT के लिए, जो कि अंडर समग्र शिक्षा चंडीगढ़ के अंडर आ रहा है। तो बात कर लेते हैं इसमें जो एग्जाम फॉर्म जो है वो कब से भरे जा रहे हैं। तो 12 सितंबर से स्टार्ट हो चुकी है ये और क्लोजिंग डेट रहेगी वो जो तीन अक्टूबर तक चलेंगे, तब तक आप फॉर्म भर सकते हैं। और फीस डिपोजिशन की लास्ट डेट है वो छः दस दो हज़ार बाईस है। इसी तरह से TGT के साथ जेबीटी के फॉर्म भी निकले हैं, उसकी भी हम बात करेंगे, तो वीडियो के एंड तक बने रहें, क्योंकि उसके लिए भी अगर आप बीएड हैं तब भी आप एलिजिबल हैं, तो वो भी आप एक बार चेकआउट कर सकते हैं, वीडियो के एंड तक बने रहें। और एक चीज़ और, अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि आपको इस तरह की जो वीडियो नोटिफिकेशन है वो मिलती रहे। और साथ में टेलीग्राम चैनल को भी आप ज्वाइन कर लें, टेलीग्राम चैनल भी इसी नाम से है, CHEMISTRY WITH Mr. SATBIR, वहाँ पे भी आपको नोटिफिकेशन मिल जाती हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो सैलरी रहेगी वो पैंतीस हज़ार चार सौ पे फर्स्ट जो बेसिक्स रहेगी। और उसके बाद अगर बात कर लेते हैं पोस्ट की, तो यहाँ पे TGT इंग्लिश की सात पोस्टें हैं, जनरल के लिए, ओबीसी के लिए पाँच, एससी के लिए तीन, ईडब्ल्यूएस के लिए दो, टोटल सत्रह है। पीजीटी हिंदी के लिए तीन पोस्टें हैं, TGT पंजाबी के लिए दो पोस्टें हैं, TGT मैथ्स के लिए सत्रह पोस्टें हैं, TGT साइंस नॉन मेडिकल के लिए थर्टी वन पोस्टें, TGT मेडिकल साइंस के लिए चार पोस्टें और TGT सोशल साइंस के लिए सिक्सटीन पोस्टें हैं। टोटल इसमें जो है वो नब्बे पोस्टें हैं। बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन के लिए, तो इसमें जो कैंडिडेट्स हैं उनकी फिफ्टी परसेंट होना चाहिए ग्रेजुएशन में और बैचलर डिग्री की होनी चाहिए, और साथ में सी टेट आपका क्वालिफाइड होना चाहिए, सी टेट पेपर सेकंड जो कि सिक्स टू टेंथ के लिए होता है। और यहाँ पे फोर ईयर इंटीग्रेटेड कोर्स भी किया हुआ है किसी ने बी ए बी एड के साथ या B S C B Ed, वो भी फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ एलिजिबल होगा। और साथ में इसमें अगर सेकंड जो कंडीशंस है वो सी टेट सेकंड क्वालिफाइड होना चाहिए। तो इसमें सब्जेक्ट्स का दे रखा है इन्होंने, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अगर TGT नॉन मेडिकल ये तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स चाहिए और बीएड में भी साइंस मैथमेटिक्स चाहिए। साथ में TGT साइंस मेडिकल के लिए ज़ूलॉजी बॉटनी केमिस्ट्री चाहिए, TGT मैथमेटिक्स के लिए मैथमेटिक्स चाहिए, TGT सोशल साइंस के लिए एनी वन ऑफ टू, इन जो सब्जेक्ट यहाँ पे दे रखे हैं इनमें से दो चाहिए। TGT इंग्लिश के लिए इंग्लिश इलेक्टिव चाहिए, TGT हिंदी के लिए हिंदी इलेक्टिव चाहिए और TGT पंजाबी के लिए पंजाबी इलेक्टिव चाहिए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें जो पेपर का पैटर्न दे रखा है, तो इसके बारे में मैं बाद में डिस्कस करूँगा। अगर आप इसके पेपर के बारे में जानना चाहते हैं कि क्या पूरा पैटर्न रहेगा तो उसके लिए आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, पूरी आपको डिटेल प्रोवाइड करवा दी जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं वन फिफ्टी क्वेश्चन होंगे, वन फिफ्टी मार्क्स का ही पेपर रहेगा। यहाँ पे ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है कि कौन-कौन से जो कितने मार्क्स के रहने वाले हैं, इन्होंने सारी डिटेल्स यहाँ पे दे रखी है। तो अगर आप चाहते हैं तो इसके रिगार्डिंग भी वीडियो डाल दिया जाएगा, नहीं तो वीडियो लेंथी हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं इसमें जो शेड्यूल इसके लिए है, तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म बारह से स्टार्ट हो चुकी हैं, तीन अक्टूबर तक चलेगी प्रोसेस, छः तक आप फीस भर सकते हैं। और चौदह अक्टूबर को जो है इसकी फ़ीस कंफर्मेशन लिस्ट जो है डिस्प्ले कर दी जाएगी। और छब्बीस को रिटन टेस्ट का जो शेड्यूल है वो यहाँ पे अपलोड कर दिया जाएगा। तो ये था कंप्लीट वीडियो जो जिसमें हमने TGT की पोस्टों के बारे में बात की। अब हम बात करेंगे जेबीटी की पोस्टों के लिए, जिसके लिए भी बीएड वाले भी एलिजिबल हैं। तो देख लेते हैं एक बार। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे इनका रिक्रूटमेंट जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म पंद्रह से स्टार्ट होंगे और क्लोजिंग डेट छः अक्टूबर तक चलेगी और दस अक्टूबर तक आप फीस भर सकते हैं। वेबसाइट का लिंक यहाँ पे दे रखा है, इस लिंक पे आप चेकआउट कर सकते हैं। और अगर हम बात करते हैं पोस्ट की, तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे वन फिफ्टी एट पोस्टें हैं और एक्स सर्विसमैन की इसमें सोलह पोस्टें हैं और बाकी यहाँ पे पीडब्ल्यूडी की दे रखी है। और अगर बात करते हैं तो जनरल की सेवेंटी फाइव हैं, ओबीसी की फोर्टी वन, एससी की छब्बीस और ईडब्ल्यूएस की सोलह। और यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो फर्स्टली जो ए दे रखा है यहाँ पे graduate and its equivalent from the recognised university graduation होनी चाहिए, डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन होना चाहिए, बटर नाम से इसको जाना जाता हो, बट दो साल से कम नहीं होना चाहिए। उसके बाद है pass in centre eligibility test C TET one आपका जो फर्स्ट पेपर है वो क्वालिफाइड होना चाहिए, जो वन टू फिफ्थ होता है। सेकेंड है ग्रेजुएशन विद फिफ्टी परसेंट मार्क्स और बैचलर ऑफ एजुकेशन, तो मतलब कि अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखी है फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ और आप बीएड है तब भी आप इसके लिए एलिजिबल है, बट सेकंड जो है सी टेट वन पेपर आपका क्वालिफाइड होना चाहिए। नेक्स्ट है सिलेक्शन क्राइटेरिया, तो इसके लिए जो सेम प्रोसीजर है, वन फिफ्टी क्वेश्चन आएंगे और वन फिफ्टी ही मार्क्स का रहेगा और दो ढाई घंटे का जो है पेपर रहने वाला है। यहाँ पे उन्होंने बता रखा है कि इसके सब्जेक्ट से कितने कितने क्वेश्चन आएंगे। बाकी यहाँ पे बात कर लेते हैं फ़ीस की, तो जैसे TGT की बात की जाए, इसकी बात कर रहे हैं तो जनरल के लिए ये हंड्रेड रुपीज़ रहेगी फ़ीस, एग्जामिनेशन फ़ीस जो एप्लीकेशन फ़ीस है, और कैटेगरी रिजर्व कैटेगरी के लिए ये एससी के लिए ये फाइव हंड्रेड रहेगी, तो वन थाउजेंड रहेगी जो जनरल के लिए और पाँच सौ रुपया रहेगी रिजर्व कैटेगरी एससी के लिए। बाकी यहाँ पे इसका शेड्यूल दे रखा है, तो अठारह को जो फीस कंफर्मेशन लिस्ट लग जाएगी अठारह अक्टूबर को, और इकतीस अक्टूबर को यानी थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को टेस्ट रिटन टेस्ट जो शेड्यूल रहेगा वो अपलोड कर दिया जाएगा।
तो ये था आज का वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया कि जेबीटी की पोस्टों के बारे में और जो TGT की पोस्टें थी उनके बारे में, जो कि चंडीगढ़ ssa chandigarh के अंडर आती है, समग्र शिक्षा चंडीगढ़ के अंडर आती है। तो इसको आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आप इस लिंक पे क्लिक कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि आपको मेरे अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you.